एक जंगल में टूनी चिड़िया अपने बच्चों के साथ में बारिश में भीग रही थी। तभी उसके बच्चे बोले,
माँ माँ, हम लोग बारिश में कब से भीग रहे हैं माँ? हम लोग का पक्का का घर कब होगा माँ? हम लोग जब से जन्म लिए हैं तब से दुख ही दुख कर रहे हैं माँ, कुछ कीजिए माँ आप। मुनमुन बेटी, कहाँ से पक्का का घर बनाऊं? तुम्हारे पिताजी बीमार ही रहते हैं। मैं जो कुछ भी थोड़ा बहुत कमाती हूँ तुम्हारे पिताजी का दवा ही आ जाता है। अभी तो हम लोग को ऐसे ही दुख झेलना होगा बेटी। और तो और बेटी, मुझे तो तुम्हारा बहुत चिंता हो रहा है बेटी। घर में कुछ भी नहीं है दहेज देने के लिए पैसे। जहाँ तुम्हारा बात चला है वहाँ के लोग दहेज मांग रहे थे। मैं तो उन लोग को समझा दी, जब मेरे पास होंगे तो मैं दहेज दे दूंगी, तब जाकर वो लोग माने हैं बेटी।
टूनी चिड़िया अपनी बेटी से बात कर रही थी, तभी बारिश बंद हो जाती है। फिर बारिश बंद होने के बाद मुनमुन की सास कबूतर आ जाती है। फिर बोलती है कबूतर,
टूनी बहन जी, हम शादी का डेट रखने आए हैं। इन लोग का शादी मंगलवार को ही होगा। कल अच्छा दिन है मंगलवार। ठीक है टूनी जी, सब तैयारी कर लीजिएगा। आप जैसा चाहते हैं वैसा ही होगा लूसी बहन जी। पास वाले जंगल में आप लोग आ जाइएगा, हम लोग वहीं पे आपका इंतजार करेंगे। बच्चों का शादी वहीं पे होगा लूसी बहन जी, ठीक है? ठीक है टूनी बहन जी, हम पास वाले जंगल में हम लोग आ जाएंगे। और हाँ, एक और बात ज़रूर याद रखिएगा, हम जितना मांग किए हैं दहेज में उतना ही मुझे चाहिए, ठीक है? और मुझे उतना ही मिलना चाहिए, ठीक है टूनी जी? अब मैं जा रही हूँ, कल वहीं पे मिलेंगे हम लोग।
ये बोलकर कबूतर वहां से चली जाती है। इधर टूनी चिड़िया सोच में पड़ जाती है कि मैं दहेज इतना जल्दी कहाँ से लाऊं। ये सोचकर टूनी चिड़िया कौवा के पास उड़ते उड़ते पहुंच जाती है। फिर बोलती है कौवा से,
कौवा मौसी जी, कल मेरी बेटी का शादी है, आप कल जरूर आइएगा। पर कौवा मौसी जी, एक समस्या है, मेरी बेटी का दहेज देने के लिए कुछ भी नहीं है। आप दो दिन पहले हमसे बात किए थे ना, वो आम का बगीचे के बारे में, वो मुझे बेचना है अपनी बेटी के लिए। आप लेंगे क्या वो बगीचा? हाँ वो तो सब ठीक है, मैं तुम्हारी बेटी की शादी में ज़रूर कल आऊँगी, पर अब मुझे नहीं खरीदना है वो बगीचा। मेरे पास जितने सारे पैसे थे वो सब खत्म हो गया है टूनी।
फिर उसके बाद Tuni चिड़िया सोचने लगती है।
अब मैं अपनी बेटी को दहेज में क्या दूंगी? अच्छा ठीक है कौवा मौसी, अब मैं चलती हूँ, आप मेरे घर शादी में जरूर आइएगा, ठीक है मौसी? ठीक है टूनी, मैं जरूर आऊंगी।
फिर टूनी चिड़िया वापस अपने घर चली जाती है। फिर अपनी मुनमुन बेटी से बोलती है,
बेटी तुम लोग तैयार हो गई? अगर नहीं तैयार हुई तो जल्दी तैयार करो शादी के लिए। हाँ माँ, हम लोग तैयार हो गए हैं। तब जल्दी चलो बेटा शादी के लिए, हम लोग देर हो रहे हैं, जल्दी चलो।
फिर साथ में सारे पक्षी शादी के लिए उड़ते उड़ते दूसरे जंगल में पहुंच जाते हैं। टूनी चिड़िया को देखकर कबूतर बोलती है,
टूनी बहन जी आप आ गई अपनी बेटी को लेकर, समय निकला जा रहा है टूनी जी, जल्दी से शादी कराना होगा। बेटा राजू चलो शादी के लिए तैयार हो जाओ, जल्दी से माला लो, मुनमुन के गले में डाल दो। मुनमुन तुम भी राजू के गले में माला डाल दो। लूसी बहन जी शादी अब खत्म हो गई है, अब मेरी बेटी अब आपकी बहू बन गई है, बेटी के तरह इसे प्यार दीजिएगा लूसी बहन जी। ठीक है लूसी बहन जी? ठीक है टूनी बहन जी, आप चिंता मत कीजिए, मैं एक बेटी की तरह प्यार दूंगी आपकी बेटी को। ठीक है, अब हम लोग निकलते हैं घर के लिए, अब आप लोग भी घर जाइए।
फिर सारे पक्षी अपने अपने घर पहुंच जाते हैं। फिर कबूतर मुनमुन से बोलती है,
अरे ओ महारानी, जाओ मेरे लिए बगीचे से अंगूर लेकर के आओ, जल्दी जाओ, मुझे बहुत जोर से भूख लगी है, और ज़्यादा लेकर के आना। ठीक है माँ जी, अभी मैं जाती हूँ बगीचे में और आपके लिए फल लेकर के आती हूँ।
फिर मुनमुन बगीचे में फल लाने निकल जाती है। फिर बोलती है कबूतर,
ये कहाँ मर गई, अभी तक नहीं लेकर के आई फल, आने दो इसे तो मैं फिर अच्छे से इसे बताऊंगी।
कबूतर मुनमुन चिड़िया पर गुस्सा हो ही रही थी, वैसे ही मुनमुन चिड़िया फल लेकर के आ जाती है। ये देखकर कबूतर मुनमुन से बोलती है,
कहाँ तू मर गई थी, फल लाने में इतनी देरी कर दी, तुझे मालूम है ना लेट होना मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं है, तो फिर लेट क्यों आई? माँ जी आप इतना गुस्सा क्यों हो रही हैं, आपको मालूम है ना बगीचा घर से दूर है। तुम हमसे बहस करोगी? एक तो तुम्हारी माँ बिना दहेज की तुझे मेरे घर भेज दी है, ये मत भूलना। घर में जितना ये सब सामान दिखाई दे रहा है ना, ये सब मेरा है, तू अपने घर से एक चम्मच भी नहीं लाई हो। अगर दूसरी बार हमसे ऊंची आवाज में बात की ना, घर से बाहर निकाल करके फेंक दूंगी, समझी तू? ये फल रख और जा यहाँ से तू।
फिर मुनमुन चिड़िया फल रखकर वहां से अपने घोंसले में चली जाती है। इधर कबूतर फल देखकर बोलती है,
अरे वाह, ये अंगूर कितना हरा दिखाई दे रहा है, फिर तो खाने में और स्वाद लगेगा। ये फल देखकर मेरे मुंह में पानी आ रहा है, अब जल्दी से इसे फल को खा लेती हूँ।
फिर कबूतर फल खाने लगती है। फिर खाकर बोलती है।
अरे वाह, ये फल खाकर मुझे तो मजा आ गया। इस मुनमुन को मैं हर दिन ऐसे ही परेशान करूंगी। बिना दहेज के आई है ना मेरे घर, जब मैं इसको हर दिन ऐसे ही परेशान करूंगी फिर ये घर छोड़कर हमेशा हमेशा के लिए चले जाएगी। इसको जाने के बाद फिर मैं अपने बेटे का दूसरी शादी करा दूंगी एक अमीर घराने घर, फिर ढेर सारा दहेज मिलेगा, फिर मैं और अमीर बन जाऊंगी। फिर जंगल के सारे पक्षी मुझे देखकर जलेंगे।
फिर कुछ महीने यूं ही बीत जाता है। फिर कबूतर मुनमुन चिड़िया से बोलती है।
अरे ओ मुनमुन, मेरे सर में दर्द हो रहा है, चल तू मेरा सर दबा। ठीक है माँ जी, अभी मैं दबाती हूँ आपका सर।
फिर मुनमुन कबूतर का सर दबाने लगती है। फिर कबूतर मुनमुन से बोलती है।
अरे ओ भिखारन, तू मेरा सर कैसे दबा रही है? जैसे लग रहा है कि तू पत्थर से मार रही है मुझे। माँ जी, मैं आपका सर अच्छे से ही तो दबा रही हूँ हल्के हाथों से, फिर आप मुझे भिखारन क्यों बोल रही हैं?